रावन इस फिल्म में शारुखान का लुक तो रिवील हो गया लेकिन इस फिल्म के विलन याने अरजन रामपाल के लुक को अब तक छुपाया गया है और कहा जाता है शारुखान और अरजन ने ये mutually decide किया था कि इस लोग को फिल्म की रिलीस से कुछ दिन पहले रिवील किया जाएगा अक्षे कुमार अब कैनडा के लिए रवाना होंगे जहां वो अपनी इंडो किनेजन फिल्म ब्रेक अवे को रिलीस करने वाले हैं जैसे अक्षे 9 सिप्टेमबर को इस फिल्म को रिलीस करेंगे क्योंकि इसी दिन अक्षे का बर्थरे भी है जनीलिया डिजूजा की स्पोक्सपरसन ने रीसंती ये बात कही कि जनीलिया ने ओर्ड़ी चार फिल्में साइन कर ली है जिस बचे से जनीलिया और उनके बॉइफरेंड रिदेश देशमुक के फिल्हार कोई मारज फ्लैंस नहीं है बॉलिवड अक्टर फितिक रोशन और उनके डाड राकेश रोशन आज कल 24-7 अपनी फिल्म्स क्रिश्टू के बारे में सोच रहे हैं और उनका मानना है कि ये फिल्म उनका ड्रीम प्रोजेक्ट है और इसे पूरा करने के लिए पापा बेटे की जोड़ी कुछ भी करेंगे डिरेक्टर प्रकाश जहा अपनी फिल्म आरक्षन के प्रोमोशनल इवेंट में जोर शोर से लगे हुए हैं पर वो इस बात से बहुत अपसेट है कि यूपी गव्मेंट ने यूपी में फिल्म को प्रोमोट करने देने से साफ इंकार कर दिया है